Hello good morning dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CITS 2020 के सेकेंड राउंड काउंसलिंग के बारे में। तो यहाँ पे आपको आ जाना है और यहाँ पे आप जब ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएंगे Nimi online admission dot in पे, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप CITS 2020 पे क्लिक करेंगे तो आप आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट पेज पे आएंगे और नेक्स्ट पेज पे आने के बाद counselling round second choice selection link यहाँ पे दिया हुआ है। तो यहाँ पे आप नीचे आएंगे तो आपको दिखाई दे रहा होगा कि यहाँ पे जो सेकेंड राउंड की चॉइस सिलेक्शन लिंक खुल चुका है। ये वीडियो अंत तक देखिएगा दोस्तों, क्योंकि अगर सेकेंड राउंड में आप पार्टिसिपेट किए हैं तो बहुत से ऐसे स्टूडेंट थे जो फर्स्ट राउंड में अपनी बहुत सी दिक्कतों का सामना करना पड़ा, क्योंकि वो अगर गलत तरीके से आप कॉलेज चॉइस कर रहे हैं तो आपका इंस्टीट्यूट लॉक नहीं हो पाएगा। तो इसलिए वीडियो को अंत तक देखिएगा। तो आपको counselling round second choice selection link पे क्लिक करना होगा। उससे पहले कि आपने डेस्कटॉप मोड में खोला है कि नहीं, इस पे ध्यान दीजिएगा। पहले आप इसको डेस्कटॉप मोड में कर लीजिएगा। चलिए मैं इसको डेस्कटॉप मोड में कर ले रहा हूँ, डेस्कटॉप साइट में। जैसे ही ओपन हो जाएगा तो अब आपको counselling round two choice selection पे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट पेज आ जाएगा। अभी यहाँ पे कुछ दिक्कतें हैं सर्वर डाउन की वजह से, मैं देख ले रहा हूँ। देखिए यहाँ पे मैं आ गया हूँ। सिंपली आप नेक्स्ट पेज पे यहाँ पे लॉगिन पे आ जाएंगे, रजिस्टर्ड कैंडिडेट लॉगिन पेज पे। यहाँ पे रजिस्टर्ड ईमेल और रजिस्टर्ड मोबाइल, मोबाइल नंबर आपको डालना होगा, जो कि CITS 2020 राउंड सेकेंड चॉइस है। कुछ यहाँ पे आपको read help document before apply how to instruct, तो कुछ नहीं, चलिए कैसे भरना है ये बता रहा है। तो यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी और रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और कैप्चा यहाँ पे डाल देना है। चलिए मैं डाल दे रहा हूँ। सिंपली आपको इस पेज पे लॉगिन पेज पे आके अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और रजिस्टर्ड ईमेल आईडी डाल देना है और आपको कैप्चा डालकर यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करके अपना लॉगिन कर लीजिएगा। तो चलिए हम लॉगिन कर ले रहे हैं, मैं ऑलरेडी डाल चुका हूँ। यहाँ पे लॉगिन क्लिक करेंगे तो आपका कुछ ऐसे आएगा कि आपका कैटेगरी क्या है, कट ऑफ कितना गया था, और आपको ये डैशबोर्ड खुलकर आ गया है। ठीक है, तो यहाँ पे भी आप देखिए जो है कि आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं कि पांच कॉलेज चॉइस कर सकते हैं, सिलेक्ट फाइव कॉलेज। तो जो भी आपको सिलेक्ट करना होगा, यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है, अगर अभी तक आपने सेकेंड राउंड में डायरेक्ट पार्टिसिपेट किए हैं, फर्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट नहीं किए थे, तो आपको एक हज़ार रुपये पेमेंट करना होगा। तो मैंने ऑलरेडी पेमेंट कर रखा था फर्स्ट काउंसलिंग में, इसलिए मुझे पेमेंट नहीं करना पड़ेगा। यदि आपने पेमेंट नहीं किया है तो आपको एक हज़ार रुपये पहले पेमेंट करेंगे, उसके बाद ही आप कॉलेज चॉइस करेंगे। तो चलिए मैं ऑलरेडी पेड कर चुका हूं, तो अब मैं बस कॉलेज चॉइस कर ले रहा हूं। यहाँ पे क्या करूंगा मैं कि यहाँ पे देखिए फर्स्ट चॉइस आपको वो सिलेक्ट करना है जहाँ पे आपको लेना है, क्योंकि अगर फर्स्ट चॉइस एक बार लॉक हो गया तो आप ट्रांसफर नहीं कर पाएंगे। तो फर्स्ट चॉइस जहां आपको लेना है वही, अगर आपको दूसरा तीसरा चौथे पांचवें में से कोई कॉलेज मिल रहा है तो आप ट्रांसफ़र कर पाएंगे, अगर पहला मिल गया है तो ट्रांसफ़र नहीं कर पाएंगे। तो मैं यहाँ पे ध्यान दूंगा और मैं मुझे फर्स्ट पे लेना है एनएसटीआई हावड़ा। ये ध्यान रखिए, हमें यहाँ पे अगर मिल जाएगा तो फाइनल में एडमिशन लूंगा और मुझे ट्रांसफ़र की जरूरत नहीं पड़ेगी, इसलिए मैंने फर्स्ट चॉइस इसको किया। अब सेकेंड चॉइस कहीं भी करिए आपका मन, तो मैं ज़्यादातर एनएसटीआई प्रेफरेंस में दूंगा। अब मेरा एनएसटीआई देखिए चेन्नई हल्द्वानी हो जाएगा मेरे यहाँ से पास में, और फिर मैं यहाँ से थर्ड चॉइस पे रखूँगा एनएसटीआई को ही कॉलेज। एनएसटीआई मैं मुंबई रख ले रहा हूँ। फिर फोर्थ पे मैं लुधियाना को रख ले रहा हूँ, एनएसटीआई लुधियाना, ये है एनएसटीआई लुधियाना। फिर फिफ्थ में मैं रख ले रहा हूँ एनएसटीआई कोई बेंगलुरु रख ले रहा हूँ या भुवनेश्वर, कोई भी रख लीजिए, मैं भुवनेश्वर रख ले रहा हूँ। बस यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि आपको फर्स्ट चॉइस ध्यान से भरिएगा, क्योंकि जो यहाँ पे फर्स्ट चॉइस आपको मिल जाएगा अगर, तो आप ट्रांसफर में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे, आप ट्रांसफर के लिए एलिजिबल नहीं रहेंगे। तो फर्स्ट चॉइस जहां आपको लेना है वही भरिएगा कि आपको ट्रांसफर कराने की जरूरत ही ना पड़े, फर्स्ट चॉइस मिल जाए तो। इसके बाद आप ये करने के बाद यहाँ पे फाइनली सबमिट कर दीजिएगा। ये प्रोसेस थे आपके। अगर आपने अभी तक फीस पेमेंट नहीं किया है तो फीस पेमेंट करिएगा। और देखिए मैं यहाँ पे कर दिया हूँ update, successful update redirect waiting, waiting लिख रहा है, वेट करिएगा कुछ देर, आपका जो है कॉलेज चॉइस ये ट्रांसफर हो जाएगा। देखिए यहाँ पे पोजीशन दिखा रहा है, जनरल में पोजीशन सात दिखा रहा है और यहाँ पे एक भी सीट नहीं है हावड़ा में, ठीक है। तो बाद में आप कॉलेज यहाँ पे कोई भी सीट नहीं बचा है तो मैं इसको यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। जैसे आपको लुधियाना में देख चेक कर लीजिए कि यहाँ पे सीट बचा हुआ है कि नहीं, ऐसे आप चेक कर लीजिएगा। जहाँ देखिए यहाँ भी सीट नहीं बचा है, मुंबई में चेक कर ले रहे हैं, मुंबई में सीट बचा है कि नहीं, मुंबई में भी एक भी सीट नहीं बचा है दोस्तों। लुधियाना चेक कर ले रहा हूँ, लुधियाना में देखिए क्या आ रहा है, यहाँ पे देखिए जो आपका पोजीशन है आठवें नंबर पे दिखा रहा है और सीट यहाँ पे जीरो जीरो बचा हुआ है, यानी कि सीट ही नहीं बचा है। भुवनेश्वर में चेक कर ले रहे हैं, भुवनेश्वर में भी सीट नहीं बचा है, यानी कि अब सीट कहीं नहीं बचा है। आपको अगर सीट नहीं बचा है तो कोई I T O T select कर लीजिएगा आप लोग अगर कर रहे होंगे तो, ठीक है। और यहाँ पे रीसेलेक्ट सेंटर अगेन, अगर आपको यहाँ किसी और चीज़ बदलना होगा I T O T में अगर आपको कॉलेज मिल जाए तो यहाँ आप ऊपर आके यहाँ पे रीसेलेक्ट सेंटर अगेन कर लीजिएगा। यहाँ से आप सेंटर सेलेक्ट कर सकते हैं, कोई अदर चूज कर सकते हैं, ठीक है। इस प्रकार आप ध्यान दीजिएगा, जैसे ही हमने मैं देखा कि कहीं भी मेरा ट्रेड नहीं था तो मैं अब कहीं I T O T ले ले रहा हूँ, कोई हमारा लखनऊ में ही I T O T है जो इसको ले ले रहा हूँ। तो ये सभी बातें आप ध्यान रखिएगा दोस्तों। चलिए ठीक है, तो ये बातें ध्यान रखिएगा। आप तो कॉलेज कैसे चेक कर लिए पोजीशन, अगर आपको वहाँ पे सीट नहीं है आपकी कैटेगरी में या जनरल कैटेगरी में, तो आप यहाँ से कॉलेज कॉलेज क्या कर लीजिएगा, सेंटर फिर से बदल लीजिएगा। जैसे यहाँ से अब मैं सेंटर फिर से बदल सकता हूँ, जोधपुर, कानपुर कहीं भी, तो ऐसे चेक कर लीजिएगा आप लोग और फाइनली आप सबमिट कर दीजिएगा। तो इस वीडियो में मैंने आपको डिटेल से बताया, अगर आपका पोजीशन और जो सीट है, सीट अगर कम है यानी कि जीरो जीरो दिखा रहा था, यानी सीट ही नहीं बचा है, पोजीशन सात आठ से मतलब ही नहीं, जब सीट ही नहीं है तो मुझे मिलेगा क्या, तो ये ध्यान रखिएगा आपके कैटेगरी की सीट होनी चाहिए वहाँ पे, ठीक है। तो ये ध्यान रखकर आप करिएगा। मैं एन एस टी I Howrah देखिए, तो इस जो भी लड़के का मैं लिया हूँ उनसे बातें कर लूँ कि मैं बता दूँ कि एन एस टी I में कहीं भी सीट नहीं बचा हुआ है। अब वो अपने हिसाब से मुझे अगर बता रहा है कि I T O T ये ये सेलेक्ट करिए तो मैं सेलेक्ट करूँगा, अपने तरफ से कुछ नहीं करने वाला हूँ दोस्तों। आज के लिए वीडियो में इतना ही। आपको अगर आप भी सीट देखिएगा, सीट बचा होगा तब भी उस कॉलेज में कॉलेज को चूज करिएगा, वरना आप सेंटर जैसे मैंने रीसेलेक्ट सेंटर पे क्लिक करके सेंटर क्या कर दिया कि वापस चुन सकता हूं, तो ये ध्यान रखकर आप करिएगा। अगर सीट बचा होगा तो वो कॉलेज चूज, वरना नहीं करिएगा। कोई और I T O T ले लीजिए, स्टेट गवर्नमेंट का ले लीजिए, वो ठीक रहेगा आपके लिए। और फाइनली लास्ट में जब सेलेक्ट कर लेंगे तो सबमिट कर दीजिएगा, आपका पोजीशन दिखाने लगेगा। और जिस कॉलेज में सीट बचा हुआ होगा उसी को सेलेक्ट करिएगा। तो, तो सेलेक्ट आपको मैंने बता दिया कि किस कॉलेज में कितनी सीटें चेक करना है, ये सभी वीडियो में बता दिया। आपको समझ में आया होगा तो एक लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करिए। आज के लिए वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट नोटिफिकेशन के साथ। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर ले सब्सक्राइब।